जोहार, मैं कृष्णा गुप्ता और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। झारखंड में लगातार बारिश, कम हो रहा है डीप डिप्रेशन का असर। खेतों में दिखा पानी तो खिले किसानों के चेहरे। झारखंड में मानसून अब मजबूत हुआ है। राज्य के कई हिस्सों में तीन दिनों से हुई बारिश ने थोड़ी राहत दी है। किसानों को थोड़ी राहत मिली है। सूखे खेतों में पानी पहुंचा है। पिछले 24 घंटे से बारिश हो रही है। राज्य के कई हिस्सों में धान की बुआई भी शुरू हो गई है। रांची में दिन और रात के तापमान में भी महज दो डिग्री का अंतर दर्ज किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक डॉक्टर अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बना डीप डिप्रेशन झारखंड से गुजर रहा है। नदियों में बढ़ा पानी, सबसे अधिक बारिश बुधवार को हुई। डीप डिप्रेशन गुरुवार की सुबह तक छत्तीसगढ़ पहुंच जाएगा। पूरे सीजन में रांची में सबसे अधिक बारिश बुधवार को बत्तीस दशमलव चार मिलीमीटर दर्ज की गई, जबकि राज्य में सर्वाधिक बारिश एक सौ अड़तालीस दशमलव चार मिलीमीटर पश्चिमी सिंहभूम में हुई। इधर भारी बारिश के कारण नदियां भी उफनाने लगी है। जमशेदपुर में खरकाई नदी शाम चार बजे खतरे के निशान तक पहुंच गई। मंगलवार की रात से स्वर्ण रेखा खरकाई नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी होने लगी है। जिला प्रशासन ने तेज बहाव को देखने और सेल्फी लेने वालों को नदी किनारे जाने से मना किया है। एनडीआरएफ को भी अलर्ट पर रहने को कहा गया है। डीप डिप्रेशन का असर आज से कम होगा। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार गुरुवार से डीप डिप्रेशन का असर झारखंड में कम हो जाएगा। उसके बाद राज्य में मध्यम दर्जे की बारिश होगी। हालांकि कहीं-कहीं भारी बारिश की भी संभावना जताई गई है। वहीं गर्जन और वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई है। चाईबासा, रांची, रामगढ़, हजारीबाग, बोकारो, चतरा कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। तीन अगस्त को सामान्य बादल छाए रहेंगे और मध्यम दर्जे की बारिश होगी। अधिकतम तापमान 27 डिग्री, न्यूनतम 23 डिग्री रहने का अनुमान है। वहीं चार और पाँच अगस्त को गर्जन के साथ बारिश होगी, सामान्य बादल छाए रहेंगे। कैसा है तापमान? बुधवार को रांची का अधिकतम तापमान पच्चीस दशमलव चार डिग्री, न्यूनतम तेईस दशमलव पाँच डिग्री, जबकि बारिश बत्तीस दशमलव चार मिलीमीटर। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान सत्ताईस दशमलव चार डिग्री, न्यूनतम छब्बीस डिग्री और बारिश तैंतीस मिलीमीटर। डाल्टनगंज का अधिकतम उनतीस दशमलव चार डिग्री, न्यूनतम चौबीस दशमलव पाँच डिग्री और बारिश पंद्रह मिलीमीटर रिकॉर्ड किया गया है।